हाई एव्रिवाण आपसर बहुत खुश है अपनी लाइफ में और हमारे यूटीब चैनल पर आपका स्वागत है फैसगी कंसाल्टेंट एन एजूकेशन सर्विसेज और अज बहुत अच्छी कपर हमारे इंडिया के स्टुजेंस के लिए और फैमिली मेंबर्स के लिए जो क केनडा जाना चाहते है क्योंकि केनडा ने एनाउंस कर दिया कि अब उनको ट्रावल रिस्टिक्शन में छोड़ दी जाएगी ताकि केनडा जाकर स्टुजेंस अपनी पढ़ाई कर सके और फैमिली मेंबर्स अपनी के फैमिली को जॉइन कर सके तो यह खुशी कपर में आप को दिखा का समझा देता हूं ताकि उसके बाद आप अपने ट्रावलिंग प्लान्स बना सकते हैं और आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीम पर यह है सी आई सी न्यूज और यह बहुत फेमोस और रिलाइबल नियूज एजेंसी ए कैनडा की इन्होंने लिखा है स्टुइंस इन्होंने लिखा है और देख सब्सक्रावाइबल नियूज ए इन्होंने टीन चीजे एक कि फैंबली मेंबर्स हो यह इस्टुदेंस ओ या फिर जो लोग है जो आपसे ग्राउंड्स पे गाई है उनको ट्रावल डिस्टिक्शन में छूट दिगई है आगे लिखा हुए announced in a press conference in Ottawa by Canada's ministers responsible for immigration health and public safety यह तो इसमें शामिल थे Immigration Ministerern Florence Affordable Public Safety Minister यह उसमें तीन चीजर पर द्ध McLême मिनिस्टर थे तो इने तिन चीज़ार थैंड़ी में मेंड़ीन के लिए enter Canada beginning of on October 8 जयानि कि जो Canada के जो citizens हैं जो permit residents हैं उनके जो extended family members हैं उनको अलाव किया जाएगा Canada में आने के लिए 8 October से धान रखना 8 October की बात हो दिया अब दूसरा point समझते ही कोशिश करते हैं effective October 20 international students enrolled at a Canadian designated learning institution will be able to enter Canada so long as their DLI has COVID-19 readiness plan that has been vetted by the province or territory that the DLI is located in तो समझना पड़ेगा इन्होंने बिल्कुल clear का है कि जो international students है अब वो 20 October के बाद से Canada easily travel कर पाएंगे अगर उनके जो universities हैं अगर उन्होंने अच्छे से पूरा plan बनाया कि वो किस तरीके से online classes on campus classes देंगे क्या उन्होंने precautions लिये हैं और यह पूरा इनके जो territory province के जो ministers है उन्होंने अच्छे से पूरा इसके जाच की है तो 20 October के बाद से students को allow के जाएगा Canada में travel करने के लिए ताकि वो अपनी classes ले सके तो अब बात करते हैं तीसरे point की जो आपके लिए जानना बहुत ज़रों यहां पर लिखा है foreign nationals will be able to enter for compassionate reasons such examples include traveling to Canada to attend a funeral among various other reasons one will be able to apply for a travel exemption on compassionate grounds याने कि इसमें कहा गया है कि जो हमारे भारत के लोग है जिनके relatives Canada में रहते हैं अगर उनकी कुछ कह सकते हो कि अगर किसी की God forbid मृत्य हो जाती है तो उनको अगर funeral attend कर रहा है Canada में तो उनको compassionate याने कि कह सकते emotional ground पे और दया के grounds पे उनको allow के जाएगा कि वो Canada travel करके अपनी family को join कर सके funeral के लिए अगर किसी कोई accident हुआ है तो यह कुछ reasons है compassionate ground के तो हमारे जो इंडियन लोग रहते हैं उनको allow के जाएगा अपनी family को join करने के लिए तो इन्होंने तीन चीजे बहुत important किये तो आपको ध्यान रखना है कि एक तो आठ अक्टूबर से जो जो Canada के citizens है उनकी extended family members से उनको allow किया जाएगा दूसरा 20 October से students को allow किया जाएगा और उसके अलावा जो families है जो इंडिया पर रहती है compassionate grounds पे उनको Canada जाने के लिए allow किया जाएगा so I hope कि यह पूरी news आपको समझ में आ गई होगी और इससे आपको काफी खुशी मिलेगी क्योंकि आप आपका Canada जाना बहुत असान हो जाएगा students का family members का और जो extended family है उनका तो कहीं न कहीं कुल मिलाकर यह good news है सभी के लिए क्योंकि वीजा के लिए सब प्रॉबलम में लेकिन अप restriction थोड़ी सी कम की जा रही है तो I hope कि इससे आपको खुशी मिलेगी अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो प्लीज इसको like भी करना share भी करना हमारे reply करेंगे so finally thank you so much आपके precious time का best of luck and please हमेशा अपना ध्यान रखिये